खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और abp news को सब्सक्राइब कीजिए।
तो Delhi में आतंकी हमले का अलर्ट जारी कर दिया है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको दे देते हैं। I S I ने दो आतंकियों को Delhi भेजा, ये सूत्रों के हवाले से जानकारी मिली है। अकरम कुरैशी, साजिद भट्टी को भेजा गया है Delhi में आतंक फैलाने के लिए और IB ने आतंकियों की फोटो जारी कर दी है। Delhi में इस वक्त आपको बता दें बड़ी खबर, Delhi एन सी आर में लश्कर के दो आतंकी सक्रिय बताए जा रहे हैं। ऐसे में आतंकी हमले का अलर्ट जारी कर दिया गया है। I S I ने अपने नापाक मंसूबों को अंजाम तक पहुंचाने के लिए कोशिश की है। अकरम कुरैशी, साजिद भट्टी को भेजा गया है, ये इस वक्त की जानकारी मिल रही है। लेकिन खुफिया एजेंसियों ने इस वक्त अलर्ट जारी कर दिया है राजधानी Delhi में।
ओम प्रकाश तिवारी हमारे साथ जुड़े, हमारे सहयोगी इसी खबर पर और ज्यादा ज्यादा जानकारी के साथ। ओम प्रकाश, क्या पता चल पा रहा है?
देखिए अखिलेश, खुफिया एजेंसी ने जो मैसेज पकड़े हैं और जो उनको इन्फॉर्मेशन मिली है उसके मुताबिक Pakistan अब सीधा Delhi पर अटैक करना चाहता है। इसके लिए उसने स्पेशल असाइनमेंट एक नया वर्ड यूज़ किया है और उसने कहा है कि स्पेशल असाइनमेंट जो वहाँ से बातचीत पकड़ी गई उसमें कहा गया कि स्पेशल असाइनमेंट के लिए दो लोगों को Delhi भेजा गया है और ये दोनों दोनों लोग अपने असाइनमेंट को पूरा करने के लिए Delhi पहुँच गए हैं। एजेंसी ने जब आगे जांच की तो पता लगा कि लश्कर लश्कर का एक सीनियर कमांडर और उसके साथ एक दूसरा शख्स भी है जो संभवतः लश्कर से ही संबंधित बताया जा रहा है, लेकिन वो I S I का एजेंट भी हो सकता है। इन दोनों की लोकेशन Delhi में बताई गई है और कहा गया है कि ये दोनों स्पेशल असाइनमेंट पर हैं। खुफिया एजेंसियों का मानना है कि ये दोनों Delhi एन सी आर में किसी बड़ी वारदात को, साजिश को अंजाम देने की कोशिश कर रहे हैं। फिलहाल अलर्ट जारी कर दिया गया है और तमाम जांच एजेंसियों को भी अलर्ट रहने के लिए कह दिया गया है। अखिलेश,
बिल्कुल, तो ओम प्रकाश, कुल मिलाकर तस्वीर वही नजर आ रही कि Pakistan बहुत ज्यादा डरा हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उसकी किरकिरी हुई, इसके अलावा देश के अंदर वहां बहुत खराब माहौल है। तो क्या यह माना जाए कि इसी घबराहट में इस तरह के कदम उठा रहा है, अब पर्दे के पीछे से इस तरीके से वो माइंड गेम कर रहा है?
अब बिल्कुल अखिलेश, Pakistan की पूरी कोशिश है कि किसी भी तरह से कोई भी एक अगर बड़ी वारदात हो जाती है तो पूरी दुनिया का अटेंशन भारत की तरफ आ जाएगा और ऐसे में वो कश्मीर के मुद्दे को जीवंत करने का एक प्रयास करेगा। क्योंकि क्योंकि दुनिया में वो कश्मीर के मुद्दे पर किसी भी कोई भी देश उसका साथ नहीं दे रहा है, यहाँ तक कि चीन ने भी उसका साथ छोड़ दिया है। ऐसे में अगर एक भी बड़ी वारदात भारत के किसी भी कोने में हो जाती है तो दुनिया का अटेंशन एक बार फिर भारत की तरफ आएगा, जिससे कश्मीर जिससे Pakistan को कश्मीर मुद्दा भुनाने में मदद मिलेगी। अखिलेश।
बिल्कुल ओम प्रकाश, और जाहिर तौर पर ऐसे में कई सवाल भी खड़े हो रहे हैं जिस तरीके के हालात बने हुए हैं।
तो Delhi ही नहीं, देश में आर्थिक और सामरिक रूप से अहम ठिकाने भी Pakistan के निशाने पर है। इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको दे देते हैं। खुफिया एजेंसियों को भनक लगी है कि Gujarat के कच्छ में मौजूद देश का सबसे बड़े बंदरगाह Kandla port पर भी पाकिस्तानी आतंकियों की नजर है, उनके निशाने पर है Kandla port. खुफिया अलर्ट के मुताबिक कमांडो ट्रेनिंग से लैस पाकिस्तानी आतंकी कच्छ से हिंदुस्तान की सीमा में दाखिल हो चुके हैं। इस वक्त की बड़ी खबर, इन सभी को पानी के अंदर से हमला करने के लिए प्रशिक्षित किया गया है, ट्रेनिंग दी गई है। इस खुफिया अलर्ट के बाद पोर्ट की सुरक्षा को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया गया है। कर्मचारियों को अलर्ट रहने के लिए कहा गया है। सुरक्षा एजेंसियों ने पोर्ट का जायजा भी लिया। इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं कि Gujarat के कच्छ में मौजूद Kandla port, जो आर्थिक और सामरिक दृष्टि से भारत के लिए बेहद महत्वपूर्ण है, यहां पर हमले की साजिश रच रहा है Pakistan और कुछ प्रशिक्षित आतंकियों को उसने यहां भेजा है जो यहां पहुंच चुके हैं। ऐसे में सुरक्षा यहां पर कड़ी कर दी गई है। सुरक्षा एजेंसी ने पोर्ट का जायजा भी लिया है और आतंकियों के निशाने पर है Gujarat के कच्छ का Kandla port. इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं, कमांडो ट्रेनिंग लिए हुए आतंकियों को भेजा गया है यहां पर। Kandla port पर सुरक्षा को इस वक्त बढ़ा दिया गया है। पानी के अंदर किस तरीके से अपने नापाक मंसूबों को वो अंजाम पे पहुंचा सकते हैं, इसकी ट्रेनिंग दी गई उन आतंकियों को। और Kandla port पर आतंकी अलर्ट जारी कर दिया गया है। Gujarat के कच्छ का ये Kandla port आर्थिक और सामरिक दृष्टि से भारत के लिए बेहद महत्वपूर्ण। ऐसे में सुरक्षा एजेंसियां और पुलिस इस वक्त अलर्ट पर है।